हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. और आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपको SBI से home loan लेना है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपको SBI से home loan लेना है तो उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको क्या मिलेगा, कौन-कौन सी यहाँ पे home loan की स्कीमें चलती है, और अगर आपको 25 लाख रुपए का यहाँ से home loan लेना है 20 सालों के लिए तो उसके आपकी महीने की ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट आपको कितना पे करना पड़ेगा, डिटेल में इंफॉर्मेशन देने वाले इस वीडियो में। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं यहाँ पे SBI में home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि इनकी स्कीम चलती है regular home loan, flexi pay, NRI, non salaried, privilege और अपना घर। इसमें जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है इतने समय, अगर आपका सिविल स्कोर 800 या 800 के ऊपर है तो आपको 8.70 पर मिल जाएगा, 750 से 799 के बीच में 8.70 पर मिल जाएगा, 700 से सात सौ उनचास के बीच में 8.80 से स्टार्टिंग होगी, 650 से 699 के बीच अगर आपका सिविल स्कोर है 9.45 से स्टार्टिंग होगी, 550 से छह सौ उनचास के बीच में सिविल स्कोर है 9.65 से स्टार्टिंग होगी। और अगर आप फर्स्ट टाइम कोई लोन लेने जा रहे हो, कोई भी आपका सिविल स्कोर नहीं है, तो उसमें उस केस में आपको 8.80 पर जो है ऑफर करेगी SBI बैंक। और SBI में जो प्रोसेसिंग फीस चल रही है इस समय, जो इनका फेस्टिवल कैंपेन ऑफर चल रहा है, जिसके तहत आपको जो है यहाँ पे 8.70 से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग हो रही है। और इसी के साथ साथ यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस में भी जो है आपकी 50% का कंसेशन प्रोवाइड किया जा रहा है। तो वहाँ पे जो है आपके लोन अमाउंट का 0.35% जो है यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस लगेगी, जो कि मिनिमम आपकी दो हज़ार रुपए की होगी और मैक्सिमम पाँच हज़ार रुपए की होगी। तो ये देखिए यहाँ पे SBI में home loan की जो है यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है, और जो वुमेन्स बोरोवर है उनके लिए जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट में कंसेशन भी प्रोवाइड किया जाता है 5 बेसिक पॉइंट का। अगर आप मेल बोरोवर तो 8.70 पर मिलेगा, और वहीं अगर आप कोई फीमेल बोरोवर हो तो उसके लिए जो है 8.65 से यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होगी। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं, अगर आप यहाँ से 25 लाख का home loan लेते हो और वो भी 20 सालों के लिए लेते हो तो आपकी जो है महीने की ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट क्या बनेगा। तो 25 लाख का अमाउंट डाल, रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे हमने 8.70 डाल दिया। लोन टेन्योर आप मैक्सिमम 30 साल के लिए ले सकते हो SBI से कार लोन। तो आप पहले हम 25 साल लाख का लोन 25 साल के लिए देखते हैं तो आपकी मंथली ईएमआई बनेगी बीस हजार चार सौ उनहत्तर रुपए। इंटरेस्ट आपको 36 लाख का पे करना पड़ेगा, टोटल पेमेंट इकसठ लाख चालीस हजार की करनी पड़ेगी। ये तो अभी आपने देखा 25 लाख का लोन ले रहा हूँ 25 सालों में, जिसमें आपको देखिए प्रिंसिपल लोन अमाउंट आपका 40% है जो आपने 25 लाख का लिया हुआ है, और इंटरेस्ट आपको जो है आपके प्रिंसिपल से भी ज्यादा चुकाना पड़ रहा है जो कि है छत्तीस लाख चालीस हजार। पच्चीस लाख के लोन को 20 साल के लिए लेते हो तो देखिए अभी आप 36 लाख का जो आपका इंटरेस्ट बन रहा था वो आप आपको घट के जो है सत्ताईस लाख तिरासी हजार का इंटरेस्ट आपका हो जाएगा। महीने की ईएमआई आपकी बाईस हजार तेरह रुपए बनेगी। और यहाँ पे अगर आप 25 लाख के लोन को अपना वो है 15 साल के अंदर मान लीजिए आप चुका देते हो तो देखिए आपको इंटरेस्ट में जो आपको देना पड़ रहा था अब, अब देना पड़ेगा उन्नीस लाख चौरासी हजार का। इस तरीके से आप डिटेल से इस ईएमआई कैलकुलेटर पे अपना मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट करके देख सकते हो। तो इस ईएमआई कैलकुलेटर का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। अब हम बताने वाले हैं यहाँ से अगर आपको किसी भी बैंक के लोन के ऑफर वगैरह जानने हैं, आप इस वेबसाइट पर डिटेल में चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको हर बैंक का home loan हो गया, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, इन सब के आपको ऑफर वगैरह के लिंक इस वेबसाइट पर मिल जाएंगे। अब जैसे कि sbi home loan के ऑफर वगैरह जानने हैं तो लिंक मिल जाएगा आपको और यहाँ से देखिए आप डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। कैसे आप जो है यहाँ पे ऑफर वगैरह में 30 से 40 बेसिक पॉइंट का जो है कंसेशन मिल सकता है आपको, वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो कि अभी हमने आपको बताया वो आप जो है चेकआउट कर सकते हो यहाँ से। ऐसे फेस्टिवल में जो है ऑफर वगैरह आते हैं वो भी आप देख सकते हो, यहाँ पे कौन कौन से ऑफर वगैरह चल रहे हैं। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं SBI बैंक में कौन-कौन सी स्कीमें चलती हैं। तो SBI में देख सकते हो आप यहाँ पे स्कीमें चलती हैं। SBI रेगुलर home loan हो गया, SBI बैलेंस ट्रांसफर आप करा सकते हो, एनआरआई home loan चलती है, SBI फ्लेक्सी पे home loan है, प्रिविलेज home loan है, Shaurya home loan, Shaurya home loan जो defence personnel होते हैं उनके लिए प्रोवाइड किया जाता है, उसमें जो है उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट काफ़ी कम प्रोवाइड किया जाता है। प्री अप्रूव्ड home loan भी यहाँ पे मिलता है। प्लॉट लोन जिसको यहाँ पे SBI reality home home loan से नाम से जाना जाता है प्लॉट लोन को। यहाँ पे देखिए और होम टॉप अप लोन है, योनो ऐप के थ्रू भी आप जो है home loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ से डिटेल में देखिए आप दे, देख सकते हो यहाँ पे काफी सारी SBI की जो है स्कीमें वगैरह चलती है home loan की। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं अगर आपको SBI की रेगुलर home loan स्कीम से जो है यहाँ पे home loan लेना तो यहाँ पे क्या फीचर्स वगैरह मिलेंगे। यहाँ पे हर कस्टमर के हिसाब से जो है home loan प्रोडक्ट जो है डिजाइन किया गया है। लो इंटरेस्ट रेट चल रहा है, सबसे कम इंटरेस्ट रेट इस समय जो है SBI में ही home loan का लगभग चल रहा है। लो प्रोसेसिंग फीस है, जैसे कि बताया यहाँ पे 50% आपकी प्रोसेसिंग फीस जो है अभी माफ हो जा रही है क्योंकि इनका फेस्टिवल कैंपेन ऑफर चल रहा है। कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है, कोई भी प्री पेमेंट पेनाल्टी आपको नहीं देनी पड़ेगी। Interest changes on daily reducing balance है। मैक्सिमम आप 30 साल के लिए लोन ले सकते हो। home loan आपको ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी मिल जाएगी और वुमेन्स बोरोवर के लिए भी इंटरेस्ट रेट में कंसेशन प्रोवाइड किया जाता है। एलिजिबिलिटी देख सकते हो, रेजिडेंट इंडियन रिक्वायर होता है इस स्कीम को लेने के लिए, और अगर आप एनआरआई हो तो उनकी एक अलग स्कीम चलती है, उसमें आप home loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम एज अप्लाई करने की 18 साल है, मैक्सिमम 70 ईयर्स की एज तक जो है आप अपना लोन चुका सकते हो। डॉक्यूमेंट दे सकते हो, कुछ सिंपल डॉक्यूमेंट लगते हैं, जैसे कि यहाँ पे कुछ common document, loan application form with 3 passport size photograph, proof of identity और एड्रेस प्रूफ। उसके साथ ही आपके प्रॉपर्टी पेपर्स कुछ लगेंगे, जैसे कि अगर आप अपने घर में कंस्ट्रक्शन करा रहे हो तो कंस्ट्रक्शन के लिए जो है डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे। कोई नया घर खरीदा है तो अलॉटमेंट लेटर वगैरह, घर के डॉक्यूमेंट वगैरह, ये आपके लिए डॉक्यूमेंट वगैरह रखते हैं, प्रॉपर्टी पेपर्स। उसके अलावा अकाउंट स्टेटमेंट, तो bank account statement last 6 month का आपको दिखाना पड़ेगा। अगर आपका लोन पहले कभी चला हुआ है तो उसका भी स्टेटमेंट आपको 1 साल का दिखाना पड़ेगा। इनकम प्रूफ के तौर पर देखिए सैलरीड एप्लीकेंट या को एप्लीकेंट और गारंटर अगर आप लगाते हो तो सैलरी स्लिप या salary certificate last 3 month का दिखाना पड़ेगा। उसके अलावा फॉर्म 16 दिखा सकते हो लास्ट 2 ईयर का, और अगर आपके पास फॉर्म 16 नहीं है तो आप इनकम टैक्स रिटर्न भी दिखा सकते हो लास्ट 2 ईयर का। वहीं non-salaried के लिए business address proof, IT return last 3 year का, balance sheet, profit and loss account statement last 3 year का, बिजनेस लाइसेंस डिटेल हो गया, टीडीएस सर्टिफिकेट हो गया। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल की कैटेगरी में आते हो, जैसे कि डॉक्टर और सीए वगैरह हो गया, तो उनके लिए सर्टिफिकेट ऑफ क्वालिफिकेशन यहाँ पे रिक्वायर होती है। तो ये देखिए हमारी इन्फॉर्मेशन रही sbi home loan से रिलेटेड। अगर आप इनकी रेगुलर home loan स्कीम से home loan लेना चाहते हो तो यहाँ पे क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चलता है आपका, प्रोसेसिंग फीस कितनी लगेगी और अगर आप 25 लाख रुपए का home loan लेते हो 20 सालों के लिए तो आपकी महीने की ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट आपको कितना पे करना पड़ेगा। तो ये डिटेल में इंफॉर्मेशन अगर आपको हमारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस बैंक के home loan, personal loan, car loan के बारे में हमसे जानना चाहते हो तो हमारे किसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।